The alchemist Santiago नाम के एक युवा चरवाहे की कहानी है, जिसे मिस्र के पिरामिडों के आधार पर छिपे खजाने का बार बार सपना आता है। एक चरवाहे के रूप में अपने आरामदायक जीवन के बावजूद, सेंटियागो बेचैन है और खजाने को खोजने के लिए यात्रा शुरू करने का फैसला करता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। मैं इसे पढ़ता हूँ, आश्चर्यजनक रूप से ये किताब मेरे लिए कुछ अलग अर्थ रखती है। हर बार जब मैंने इसको पढ़ा, किताब नहीं बदली, लेकिन मेरा दृष्टिकोण बदल गया था जिसने मुझे किताब को हर बार एक अलग लेंस से देखने पर मजबूर किया। पहली बार जब मैंने इसे पढ़ा तो मैंने उस समय अपनी नौकरी को जारी रखने के अपने निर्णय पर पहले ही सवाल करना शुरू कर दिया था। पुस्तक ने एक उत्प्रेरक के रूप में काम किया और मैंने नए कौशल सीखने के लिए जल्द ही जॉब छोड़ने का वह फैसला किया जो मैं चाहता था। दूसरी बार मैंने इसे तब पढ़ा जब मैं एमबीए करने के बारे में सोच रहा था। पुस्तक ने मुझे फिर से अपने दिल की आवाज़ सुनने का हौसला दिया। इससे पहले कि आप यह सोचना शुरू करें कि मैं किताब को स्थितियों से बाहर निकलने के लिए एक पैराशूट के रूप में मानता हूँ, लेकिन यह ठीक इसके विपरीत है। मैं इसका उपयोग उन चीज़ों में चलने के लिए करता हूँ जो मुझे अनिश्चित लगती हैं लेकिन मुझे उनमें दिलचस्पी है। तीसरी बार जब मैंने इसे पढ़ा तो मैं एक स्टार्टअप चला रहा था जिसको मैं अंततः स्केल नहीं कर सका। लेकिन पुस्तक के कुछ उद्धरणों ने मुझे उन मेरी गलतियों से सीख लेने और अपने भविष्य के उद्यमों में उस सीख को मैं लागू करने में मदद की, जिससे मेरा करियर मजबूत हुआ। पुस्तक ने मुझे प्यार और खुशी को गहराई से तलाशने में भी मदद की, जाहिर है, जब मैंने इसके पाठों को अवधारणाओं के अपने अभ्यास के साथ जोड़ा क्योंकि इनमें से अधिकांश अवधारणाएं एक अभ्यास प्रैक्टिस है और केवल सिद्धांत थ्योरी नहीं है। पाउलो कोएलो की अल्केमिस्ट की स्टोरी समरी हिंदी में। The alchemist एक ब्राजीलियाई लेखक पाउलो कोएल्हो द्वारा लिखा गया एक उपन्यास है, जो अपने आध्यात्मिक और दार्शनिक लेखन के लिए जाना जाता है। पुस्तक पहली बार 1988 में प्रकाशित हुई थी और तब से यह इतिहास में सबसे अधिक बिकने वाली पुस्तकों में से एक बन गई है, जिसकी दुनिया भर में 150 मिलियन से अधिक प्रतियां बिक चुकी हैं। कहानी एंडालूसिया, स्पेन में सेट की गई है, और मुख्य पात्र सेंटियागो की यात्रा का अनुसरण करती है, एक चरवाहा लड़का जो अपने सपने में देखे गए खजाने को खोजने के लिए यात्रा पर निकलता है। जैसे जैसे वह अलग अलग देशों में यात्रा करता है और तरह तरह के लोगों से मिलता है, सेंटियागो अपने दिल की बात सुनना सीखता है और अपनी मन की आवाज़ का पालन करना सीखता है जिस रास्ते को ब्रह्मांड ने उसके लिए चुना है। The alchemist एक दार्शनिक और प्रेरणादायक पुस्तक है जो नियति, उद्देश्य और अपने सपनों का पालन करने के महत्व के विषयों की पड़ताल करती है। ये एक कालातीत कहानी है जिसने दुनिया भर के लाखों पाठकों के दिल और दिमाग को छू लिया है और लोगों को अपनी निजी किंवदंतियों को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित और प्रेरित करना जारी रखता है।
आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanhi को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ जरूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.